हम इस्पेक्टर टिंकु जिया जिसने हमसे पंगा लिया उसको सीड़ा अंबर किया अच्छा कालू ये बताओ तुमने घर के मालिक और मालकिन के होते हुए चोरी कैसे की इस्पेक्टर साहब आपकी अच्छी सेलरी है हाँ है तो परिवार सुक सांति से जीता है हाँ हम तो सब सुक्षेन से रहते हैं तो फिर ये जानकर आप क्या करोगे इस्पेक्टर साहब की चोरी कैसे करते हैं और कालू तुम्हें कैसे पता चला कि तुम जहां चोरी करने जा रहे हो वहाँ पर कोई नहीं है आज सर सर संता ने पूरे 15 फोटो डाले थे फेस्बूक पर और लिखा था मस्ती विद फुल फेमली इन एनिटाल अच्छा कालू ये वताओ तुम चोरी क्यों करते हो आपके लिए इस्पेक्टर साहब आपके बच्चों के लिए इस्पेक्टर साहब आपके परिवार के लिए इस्पेक्टर साहब या मतलब कालू इस्पेक्टर साहब अगर हम चोरी ना करें तो जनता को और सरकार को आपकी जरूरत ही क्या होगी आपकी नोकरी खत्रे में पड़ जाएगी आपके बीवी बच्चे बुके मरेंगे इस्पेक्टर साहब बस बस पगले रुलाएगा क्या छोड़ दो कालू को और कालू तुम मुझसे वादा करो कि आगे से किसी की भी जेब नहीं काटोगे पेक्टर साब मैं वादा करता हूँ कि मैं आगे से किसी की जैब नहीं काटूँगा बलकि पीछे से काटूँगा